Hello everyone, research methodology में आप सबका स्वागत है। आज इस लेक्चर में हम शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन के बारे में जानेंगे। इसमें हम जानेंगे mean, mode, median इन टॉपिक के short answer type questions, use of computer in social research, सामाजिक शोध में कंप्यूटर का क्या क्या प्रयोग है इसके बारे में हम जानेंगे, और Classification एंड Tabulation. तो इन टॉपिक्स के बारे में शॉर्ट क्वेश्चन क्या क्या आ सकते हैं टू मार्क्स के, उसके बारे में हम यहाँ पर जानते हैं। तो हम शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन, वर्गीकरण से आप क्या समझते हैं? देखिए, जब हमारे पास सूचना जब हम संकलित कर लेते हैं सामाजिक शोध से संबंधित या विषय से संबंधित, जब हमने सूचना संकलित कर ली तो उन सूचनाओं को किसी एक विशेष गुण के आधार पर अलग-अलग भागों में बांटना वर्गीकरण कहलाता है। जैसे सूचनाएँ हमने संकलित कर ली, उन सूचनाओं को हम सेक्स को आधार मानकर मेल और फीमेल को अलग-अलग कर देते हैं तो वो वर्गीकरण कहलाता है। एजुकेशन को आधार मानकर शिक्षित और अशिक्षित को अलग-अलग कर देते हैं तो वर्गीकरण कहलाता है। तो वर्गीकरण से आप क्या समझते हैं? सामाजिक समस्या से संबंधित सामग्री अव्यवस्थित और बिखरी हुई होती है, जिसको व्यवस्थित किए बिना कोई भी निष्कर्ष नहीं निकालना आसान नहीं होता। इन अव्यवस्थित तथ्यों या सामग्री को व्यवस्थित करना ही वर्गीकरण कहलाता है। मतलब समानता, असमानता या गुणों के आधार पर अलग-अलग भागों में बांटना वर्गीकरण कहलाता है। वर्गीकरण की कोई एक परिभाषा, एल्हांस क्या कहते हैं? समानताओं व असमानताओं के आधार पर सामग्री को समूहों वर्गों में व्यवस्थित करने की प्रक्रिया को तकनीकी दृष्टि से वर्गीकरण कह, कहा जाता है। क्वेश्चन आ जाए वर्गीकरण को परिभाषित कीजिए तो आप डेफिनेशन भी दे सकते हैं, और डेफिनेशन याद नहीं है तो उसका मीनिंग आप बता सकते हैं। तो देखिए, समानताओं और असमानताओं के आधार पर अलग-अलग भागों में बांटना वर्गीकरण कहलाता है। वर्गीकरण की चार विशेषताएं। वर्गीकरण कैसे होना चाहिए? वर्गीकरण स्पष्ट होना चाहिए। भी किस गुण के आधार पर हमने वर्गीकरण किया है, शिक्षा के आधार पर किया है, जाति के आधार पर किया है, तो वो गुण स्पष्ट होना चाहिए। वर्गीकरण का आधार एक होना चाहिए, एक बार में एक ही गुण को आधार मानकर वर्गीकरण करना चाहिए। वर्गों की संख्या उपयुक्त होनी चाहिए, उसमें जो वर्ग है उनकी संख्या भी निश्चित होनी चाहिए जिसमें सभी सूचनाएँ आ सके। वर्गीकरण एकीकता के नियम पर आधारित होना चाहिए। इसके पश्चात वर्गीकरण के उद्देश्य क्या है? अब अव्यवस्थित सूचनाएँ हैं, बिखरी हुई सूचनाएं, उनको व्यवस्थित करना एक तो, तथ्यों की प्रकृति स्पष्ट करना भी, तथ्य किस प्रकार के हैं, तथ्यों को बोधगम्य और संक्षिप्त बनाना, मतलब सरल बनाना, बोधगम्य का मतलब सरल और समझने योग्य, और संक्षिप्त का मतलब छोटा करना। तथ्यों के विश्लेषण की व्याख्या को आसान बनाना ताकि तथ्यों का विश्लेषण आसानी से किया जा सके। तो इस तरह के क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं। वर्गीकरण के कोई दो उद्देश्य बताइए, तीन उद्देश्य बताइए, तो आप इस तरह से इनको लिख सकते हैं। इसके पश्चात वर्गीकरण के प्रमुख आधार क्या है, किन के आधार पर वर्गीकरण किया जाएगा? तो गुणा, गुणों के आधार पर, जब गुणों को आधार मानकर वर्गीकरण किया जाता है तो उसे गुणात्मक वर्गीकरण कहा जाता है।
संख्या या परिमाण को आधार मानकर जब वर्गीकरण किया जाता है तो उसे संख्यात्मक वर्गीकरण कहा जाता है। समय को आधार मानकर, जैसे उन्नीस बीस, बीस इक्कीस, इक्कीस बाईस, इस तरह से समय को आधार मानकर जब वर्गीकरण किया जाता है तो उसे सामयिक वर्गीकरण कहा जाता है। और स्थान के आधार पर, जैसे हरियाणा, पंजाब, भारत, अमेरिका, इस तरह से स्थान के आधार पर यदि वर्गीकरण या स्थान को आधार मानकर वर्गीकरण किया जाता है तो उसे भौगोलिक वर्गीकरण या स्थानानुसार वर्गीकरण कहा जाता है। तो वर्गीकरण के प्रमुख आधार चार है और इन्हीं आधारों के आधार पर वर्गीकरण के चार प्रकार हैं। आगे हम चलते हैं, सामयिक वर्गीकरण किसे कहते हैं। जब संकलित सूचनाओं का वर्गीकरण समय या अवधि के आधार पर किया जाता है तो उसे सामयिक वर्गीकरण कहते हैं। इसमें आंकड़ों को वर्षों, महीनों, सप्ताहों, दिनों आदि के आधार पर वर्गीकृत किया जा सकता है। जैसे उन्नीस बीस में महाविद्यालय में कितने विद्यार्थी थे, बीस इक्कीस में कितने थे, तो इस आधार पर समय की अवधि को आधार मानकर वर्गीकरण किया जाएगा, उसे सामयिक वर्गीकरण। गुणात्मक वर्गीकरण किसे कहते हैं? जब संकलित आंकड़ों का वर्गीकरण विभिन्न गुणों या विशेषताओं के आधार पर किया जाता है तो उसे गुणात्मक वर्गीकरण कहा जाता है। जैसे शिक्षित, अशिक्षित, मेल, फीमेल, जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर। सारणीयन से आप क्या समझते हैं? अब वर्गीकरण जो सूचनाओं हमने वर्गीकृत की है उन सूचनाओं को जब कॉलमों और पंक्तियों में सजा दिया जाता है तो वो सारणी कहलाती है। सारणी का मतलब एक टेबल, सूचनाएँ हमने बनाई उसको इस तरह से हमने एक टेबल में सजा दिया, तो यहाँ पर क्रम संख्या आ जाएगी, मेल फीमेल कितने हैं, तो इसमें संख्या जब हम लिखते जाएँगे तो वो क्या कहलाएगा, सारणीयन कहलाएगा। तो संकलित सूचनाओं को विभिन्न तालिकाओं और सारणियों में तार्किक रूप से सजाना सारणीयन कहलाता है। इसमें सूचनाओं की तुलना और विश्लेषण सरलता से किया जा सकता है। सारणीयन की परिभाषा एलहांस क्या कहते हैं, विस्तृत अर्थों में सारणीयन तथ्यों और सूचनाओं को में की एक क्रमबद्ध व्यवस्था है। तथ्यों और सूचनाओं को पंक्तियों में की एक क्रमबद्ध व्यवस्था है। इसके पश्चात हम आगे चलते हैं। एक अच्छी सारणी, सारणी कैसी होनी चाहिए? आकर्षक होनी चाहिए, ध्यान आकर्षित करने वाली, उसका आकार समुचित होना चाहिए, मतलब न तो वो बहुत छोटी होनी चाहिए न बहुत बड़ी होनी चाहिए। तुलना की सुविधा, सारणी के आधार पर आसानी से तुलना की जा सके। इसका मतलब तुलना करने वाले तथ्यों को एक साथ रखना चाहिए। जैसे मेल और फीमेल की तुलना करनी है एजुकेशन में, तो या मेल और फीमेल, और इससे फिर उनकी तुलना भी आसानी से हो सकती है। सारणी तुल उद्देश्य के अनुकूल, और एक सारणी का निर्माण अपने अध्ययन उद्देश्य या विषय के अनुकूल करना चाहिए। सारणी के उद्देश्य क्या क्या है? एक तो तथ्यों को सुव्यवस्थित रूप प्रदान करना, तथ्यों को बोधगम्य बनाना, संक्षिप्त बनाना और उनको स्पष्ट तथ्यों का स्पष्टीकरण करना। सारणीयन और वर्गीकरण के एक ही उद्देश्य है। इसके पश्चात आगे बढ़ते हैं, सारणीयन के निर्माण में या टेबल के निर्माण में किन किन सावधानियों का ध्यान रखना चाहिए। शीर्षक बनाना भी, सबसे पहले हमें शीर्षक लिखना चाहिए। शीर्षक का तात्पर्य क्या हुआ? जैसे विद्यालयों में छात्र छात्राओं की संख्या का वर्णन। उपशीर्षक बनाना चाहिए। उपशीर्षक कौन से होंगे? मेल, फीमेल या छात्र छात्राएं। टेबल के टेबल के अंदर जो यहाँ पर हम लिखेंगे वो इसके उपशीर्षक होने जरूरी है। स्तंभ या कॉलम, फिर उसमें स्तंभ या कॉलम बनाने चाहिए, वो उचित आकार के होने चाहिए जहाँ पर सूचनाएं पूरी आ सके। जैसे क्रम संख्या लिखना है तो इसका कॉलम छोटा ले सकते हैं हम, किसी का नाम लिखना है तो वो बड़ा कॉलम लेना पड़ेगा, आयु लिखनी है तो उसका कॉलम छोटा ले सकते हैं। तो इनका जो स्तंभ या कॉलम है वो उचित होना चाहिए। रेखाएं खींचना या खाली स्थान छोड़ना, फिर ये रेखाएं खींचते हैं ये भी इसमें होनी चाहिए और बीच में उपयुक्त खाली स्थान होना चाहिए ताकि बीच में सूचना पूरी आ सके। स्तंभों का क्रम, स्तंभ एक निश्चित क्रमानुसार होने चाहिए। योग, टिप्पणियां तथा सामग्री के स्रोत ये भी अच्छी सारणी के अंतर्गत होने चाहिए। सारणीयन के प्रमुख प्रकारों को बताइए। सारणीयन के प्रकार कौन से होते हैं? सामान्य उद्देश्य सारणी, जो किसी सामान्य उद्देश्य पर को ध्यान में रखकर बनाई जाती है, और जो विशेष उद्देश्य को ध्यान में रखकर बनाई जाती है वो विशिष्ट सारणी होगी। केवल एक ही गुणों के वर्गीकरण के आधार पर सारणी बनाई जाती है वो सरल सारणी होगी। दो या दो से अधिक गुणों के आधार पर जो सारणी बनाई जाती है वो जटिल सारणी होगी। सरल सारणी, एक सारणी जो तथ्यों, सारणी का मतलब टेबल, एक सारणी जो तथ्यों के किसी एक गुण या विशेषता को जिसमें दिखाया जाता है, इसीलिए इसे एक गुण या सरल सारणी भी कहा जाता है। इसके पश्चात द्विगुणी सारणी, जब किसी सारणी में एक साथ आंकड़ों के दो गुणों या विशेषताओं को दिखाया जाता है तो उसे द्विगुणी सारणी कहते हैं। जैसे शिक्षा और अशिक्षा, और साथ में ही उसमें दिखा दें ग्रामीण और शहरी, तो दो गुण हो गए ना। सारणीयन के महत्व या गुण बताइए। सारणीयन सामग्री को व्यवस्थित करती है, सारणीयन तुलना को आसान बनाती है, उसमें दो तथ्यों में आसानी से तुलना की जा सकती है और तथ्यों को बोधगम्य बनाने में सहायक है। बोधगम्य का मतलब होता है समझने योग्य। इससे समय व धन की भी बचत होती है, क्योंकि जो सूचनाएं हमारे विषय से संबंधित नहीं है वो सूचनाएं हटा दी जाती है, तो उस सूचनाओं को विश्लेषण करने में समय कम लगता है। सारणी के दोष, केवल संख्यात्मक सूचनाओं का ही प्रदर्शन। सारणी में केवल संख्यात्मक सूचनाओं को ही दिखाया जा सकता है, गुणात्मक तथ्यों को इसमें नहीं दिखाया जा सकता। दूसरी बात, ये केवल शिक्षित वर्ग के व्यक्ति के लिए उपयोगी है, अशिक्षित व्यक्ति के लिए सारणी उपयुक्त नहीं है क्योंकि वो उसे नहीं पढ़ पाएगा। इसका प्रयोग सीमित क्षेत्र में किया जाता है या केवल शिक्षित लोगों पर इसका प्रयोग किया जा सकता है। कुशल शोधकर्ता का अभाव, सारणी बनाने के लिए शोधकर्ता का कुशल, चालाक और अपने उस विषय में एक्सपर्ट होना चाहिए, जो कि आमतौर पर मिलते नहीं है। अरुचिकर और नीरस, और कुशल शोधकर्ता के अभाव में जो सारणी तैयार होती है वो अरुचिकर और नीरस या उबाऊ बन जाती है, जिसमें कोई भी रुचि नहीं लेता।
सांख्यिकी क्या है? सांख्यिकी वह पद्धति है जिसमें संख्यात्मक तथ्यों के संकलन, प्रस्तुतिकरण तथा विश्लेषण करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। सांख्यिकी का मतलब संख्या। जब सूचनाओं को संख्यात्मक रूप में प्रकट करके या गुणात्मक रूप में, गुणात्मक सूचनाओं को संख्यात्मक रूप में प्रकट करके उनका विश्लेषण जब किया जाता है तो इसको हम सांख्यिकी कहते हैं। केंद्रीय प्रवृत्ति का माप। साधारण शब्दों में सेंट्रल टेंडेंसी का माप क्या होता है? साधारण शब्दों में केंद्रीय प्रवृत्ति का अर्थ है केंद्र की ओर झुकाव। अतः वह मूल्य जो हमें समूह की योग्यता को एक संक्षिप्त रूप से एक अंक में ही बता दे, केंद्रीय प्रवृत्ति का माप कहलाता है। जैसे माध्य निकालते हैं, औसत निकालते हैं पूरी सीरीज का, तो उसका बीच का जो अंक आया है वो माध्य होगा और पूरे समूह का प्रतिनिधित्व करेगा, तो ये एक ही संख्या होगी और इसी को हम क्या कहेंगे, केंद्रीय प्रवृत्ति का माप, क्योंकि इस केंद्र में स्थित होता है। माध्यिका या मध्यांक मूल्य किसे कहते हैं? ये भी केंद्रीय प्रवृत्ति का माप है। मध्यांक वह मूल्य होता है जो क्रमबद्ध पदमाला के मध्य में स्थित होता है, अर्थात वह मूल्य जो क्रमबद्ध पदमाला को दो भागों में बांट दे, विभाजित कर देता है, जिसमें आधा मूल्य मध्यांक से कम और आधा मूल्य मध्यांक से अधिक होता है, यही मध्य मूल्य या मध्यांक कहलाता है। इसका मतलब क्या हुआ, माध्यिका किसे कहेंगे हम, एक सीरीज है, उस सीरीज को क्रमानुसार कर लेंगे, जैसे छः, सात, आठ, नौ और दस। अब इसका यदि मध्यांक निकालना है तो मध्यांक क्या होगा, बीच का मूल्य, दो इधर से छोड़ दिए, दो इधर से, तो ये बीच का क्या हो गया, मध्यांक हो गया। इसको हम केंद्रीय मूल्य कहेंगे और मध्यांक मूल्य कहा, कहा जाएगा। तो मध्यांक की परिभाषाएं क्या दी है, बाडले के, बाउले के अनुसार किसी श्रेणी में आधी दूरी पर स्थित संख्या का मूल्य ही माध्यिका या मध्यांक कहलाएगा। आधी दूरी का मतलब बीच में। माध्यिका के गुण, माध्यिका बहुत ही सरल और स्पष्ट होती है, इसे निकालना आसान है, कम समय लगता है। इससे बिंदु रेखीय प्रदर्शन भी किया जा सकता है, मतलब ग्राफिक रूप में इसका प्रदर्शन किया जा सकता है, और माध्यिका का मान है वो निश्चित और स्पष्ट आता है। माध्यिका के दोष, उचित प्रतिनिधित्व का अभाव। माध्यिका में उचित प्रतिनिधित्व का अभाव पाया जाता है क्योंकि बीच का मूल्य होता है, सभी का प्रतिनिधित्व नहीं कर, कर सकता है। इसका बीजगणितीय विवेचना संभव नहीं है क्योंकि केवल बीज के मूल्य तक ही बढ़ेगा, इसके आगे इसके कोई गणितीय विश्लेषण नहीं किया जाता। सीमित प्रयोग इसका किया जाता है और यदि आपस में जो मूल्य परिवर्तन हो रहे हैं तो उसमें उसके कारण भी माध्यिका में बहुत ज़्यादा परिवर्तन आ जाता है। माध्यिका की क्या क्या विशेषताएं होती है? माध्यिका पूरी श्रेणी को दो भागों में बांट देती है, जिसमें एक भाग मध्यिका से कम पद मूल्य वाला और दूसरा भाग मध्यिका से अधिक पद मूल्य वाला होता है। मतलब माध्यिका है वो पदमाला के केंद्र में स्थित होती है। तो दूसरा, माध्यिका पदमाला के केंद्र में स्थित होती है। माध्यिका का मूल्य अति सीमांत पदों में नहीं होता है। अति सीमांत पद का मतलब जैसे हमने लिखा छः सात आठ नौ दस, तो इसमें माध्यिका बीच में आया है। सीमांत पदों का मतलब लास्ट वालों में सीमा पर जो है उसमें माध्यिका नहीं होती है। ये इस, इसके पश्चात बहुलक किसे कहते हैं? बहुलक का मतलब जो श्रृंखला में सबसे अधिक बार आए, किसी भी श्रेणी में सबसे अधिक बार आने वाली संख्या वह या मूल्य जिसकी आवृत्ति सबसे अधिक हो बहुलक कहलाता है। बहुलक की परिभाषा किने व कीपिंग क्या कहते हैं? बहुलक उस मूल्य को कहते हैं जो समंक या माला में, समंक या माला का मतलब जो श्रेणी में सबसे अधिक बार आता है या जिसकी आवृत्ति सबसे अधिक हो उसको हम बहुलक कहते हैं। बहुलक की विशेषताएं, अधिकतम आवृत्ति जो सबसे ज़्यादा बार आए वो होता है। एक से अधिक बहुलक भी हो सकते हैं एक श्रृंखला में, क्योंकि दो मान यदि जैसे साठ साठ इसकी आवृत्ति दोनों की यदि बराबर है तो बहुलक दो गए, तो एक से अधिक बहुलक हो सकता है। आवृत्ति बहुलक है वो आवृत्ति पर निर्भर होता है, जिसकी आवृत्ति सबसे ज़्यादा है वही बहुलक है कहलाएगा। बहुलक का गुण यह बहुत ही सिंपल है और लोकप्रिय भी है। जैसे हम फैशन में भी करते हैं भी, इस क्रीम को सबसे ज़्यादा लोग कौन पसंद करते हैं, तो ज़्यादा लोग का मतलब बहुलक। इस सूट को सबसे ज़्यादा पसंद कौन करता है, कौन सी गाड़ी को लोग सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं, तो ये बड़ा लोकप्रिय डेली लाइफ में हम इनका प्रयोग करते हैं और सबसे ज़्यादा वही बहुलक होता है। सीमांत मूल्यों का इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, शुरू वाले अंतिम वालों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि इसमें केवल आवृत्ति देखी जाती है। शीघ्रतम निर्णय देखते ही पता लगाया जा सकता है। गुणात्मक तथ्यों के विश्लेषण में भी यह उपयोगी है। ये पूछ ले बीज इसके बहुलक के दोष क्या हैं, तो बीजगणितीय विवेचना संभव नहीं है, क्योंकि इसमें तो हमें सिर्फ देख आवृत्ति देखी हमने सबसे ज़्यादा, उसके बाद उसका आगे बीजगणितीय विश्लेषण नहीं किया जा सकता। सभी पदों को इसमें प्रतिनिधित्व तो नहीं मिलता है। यह एक बहुत ही जटिल कार्य है। यदि वो आवृत्ति समान आ जाए दोनों की, दो या दो से अधिक पदों की आवृत्ति समान आ जाए तो इसकी गणना करना बहुत मुश्किल होता है। भ्रमात्मक ये भटकाने वाला भी होता है। माध्य किसे कहते हैं? माध्य संपूर्ण समूह का प्रतिनिधित्व करने वाला वह मान है जो कि पदमाला के केंद्र में स्थित होता है। अतः माध्य पदमाला के समस्त पदों के मूल्य के योग को पदमाला के पदों की कुल संख्या से भाग देने पर प्राप्त होता है। माध्य को हम औसत या एवरेज भी कहते हैं। जैसे मान लीजिए साठ, चालीस, तीस और दस है। अब इसका ये कहें कि माध्य निकालो तो इनको हम जोड़, पदमाला के सभी मूल्यों को जोड़ लेंगे। साठ और चालीस सौ, एक सौ चालीस हो गई है। अब एक सौ चालीस को पदमाला के पदों की कुल संख्या से भाग कर देंगे, एक दो तीन चार, चार से भाग कर देंगे तो इसका जितना भी आंसर आएगा वो माध्य कहलाएगा। एक अच्छे माध्य की विशेषताएं, सरलता व स्पष्टता होनी चाहिए। पूरे समूह, पदमाला का मतलब समूह, श्रृंखला या श्रेणी या समंकमाला का प्रतिनिधित्व करने वाला होना चाहिए। किसी तरह का कोई संदेह शंका रहित होना चाहिए। पदमाला के सभी पदों पर आधारित होना चाहिए। माध्य के गुण क्या क्या है? क्रमबद्धता आवश्यक नहीं है माध्य में, नंबर एक तो।
इससे तुलना करना आसान है। संक्षिप्त व सूक्ष्म पूरी सूचना को यह संक्षिप्त और छोटे रूप में प्रस्तुत करता है। माध्य के चार दोष अविश्वसनीय है कि इस पर कई बार विश्वास नहीं किया जा सकता क्योंकि ऐसा मान आ जाता है जो उस श्रृंखला में है ही नहीं। गणितीय त्रुटियाँ भी इसमें, क्योंकि इसमें जोड़ घटा गुणा भाग करना पड़ता है तो इसमें गलतियाँ होने की संभावना भी रहती है। चित्र में या ग्राफिक या रेखीय प्रदर्शन नहीं किया जा सकता। पदमाला के पद मूल्य से अलग भी हो सकता है। हास्यापद भी लिख सकते हैं। कई बार जैसे व्यक्तियों की संख्या का निकालना है तो चालीस, छियालीस पॉइंट पाँच व्यक्ति आगे तो आधा व्यक्ति कैसे होगा, तो हास्यापद निष्कर्ष भी निकलते हैं। समांतर माध्य ज्ञात करने के लिए सूत्र क्या होगा? सिग्मा एफ एक्स बटा सिग्मा एफ। सिग्मा का मतलब योग होता है, एफ एक्स का मतलब पदों की जो कुल संख्या है उनका योग, उनके मूल्यों का योग, और सिग्मा एफ का मतलब पदों की कुल संख्या। तो पदों के मूल्यों के कुल योग को यदि संख्या से हम भाग कर देते हैं तो वो माध्य या Mean कहलाता है। इसके पश्चात हम आगे चलते हैं, कंप्यूटर क्या है? तो कंप्यूटर क्या है? कंप्यूटर एक ऐसी इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो किसी भी प्रकार के आंकड़ों या सामग्री को व्यवस्थित और नियंत्रित करके शुद्धता व सुगमता से तथ्यों का विश्लेषण करती है। मतलब इसमें आसानी से कितने भी तथ्य, किसी भी प्रकार के तथ्य उसको क्रमबद्ध और व्यवस्थित करके आसानी से उसका निष्कर्ष निकाला जा सकता है। एक ऐसी मशीन को ही हम कंप्यूटर कहते हैं। कंप्यूटर के मुख्य भाग कौन कौन से? इनपुट डिवाइसेज वो होते हैं जिनके माध्यम से हम सूचना कंप्यूटर के अंदर डालते हैं, जैसे कीबोर्ड हो गया, जॉयस्टिक हो गया, माउस हो गया आदि। आउटपुट डिवाइस, जो हमने सूचना डाली उस सूचना का रिजल्ट हमें कहाँ से मिलेगा, वो आउटपुट डिवाइस कहलाता है। तो रिजल्ट हमें कहाँ पर दिखेगा? मॉनिटर में। मॉनिटर का मतलब जो स्क्रीन होती है कंप्यूटर की उस पर दिखेगा, या प्रिंटर के माध्यम से आदि। तो जिसके माध्यम से सूचना हम अंदर डाल रहे हैं वो इनपुट डिवाइस, और जिसके माध्यम से सूचना बाहर निकल के आ रही है वो आउटपुट डिवाइस कहलाएगा। इसके पश्चात आगे हम चलते हैं। अब आगे देखिएगा, इसके बाद केंद्रीय प्रक्रियान्वयन इकाई, इसको हम क्या कहते हैं? तीसरा सीपीयू भी बोलते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो कंप्यूटर के सभी भागों में संतुलन बनाने का जो काम करता है वो सीपीयू है। सामान्य भाषा में इसे सीपीयू भी कहते हैं। अब क्वेश्चन आ सकता है सीपीयू क्या है, आउटपुट डिवाइस क्या होते हैं, इनपुट डिवाइस क्या होते हैं, या कंप्यूटर के मुख्य भाग कौन कौन से हैं, तो वहाँ पर आप इनको लिख सकते हैं। इसके बाद हार्डवेयर क्या है? कंप्यूटर के वे भाग जिनको हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, बाहरी भाग, उनको हम हार्डवेयर कहते हैं, जैसे कीबोर्ड, मॉनिटर, प्रिंटर आदि। सॉफ्टवेयर क्या होते हैं? वे भाग कंप्यूटर के जिनको हम छू नहीं सकते, जो कंप्यूटर के अंदर डाले गए हैं। तो कंप्यूटर के अंदर डाले गए प्रोग्राम और विंडोज जिन्हें हम देख नहीं सकते या छू नहीं सकते, वो सॉफ्टवेयर कहलाते हैं, जैसे पेज मेकर हो गया, एम एस वर्ड हो गया आदि। सामाजिक शोध में कंप्यूटर की कोई तीन उपयोगिताएं बताइए। सामाजिक शोध में हम कंप्यूटर का प्रयोग क्यों करें?
तो एक तो आंकड़ों का वर्गीकरण और सारणीयन बहुत आसानी से कंप्यूटर में हो सकता है। दूसरा, सामग्री को रेखा चित्र मतलब कंप्यूटर में ग्राफ के माध्यम से, टेबल के माध्यम से आदि आसानी से दिखाया जा सकता है। सांख्यिकी गणनाओं में, संख्याओं की गिनती करने में, जोड़ घटा गुणा भाग करने में किसी तरह की कोई गलतियाँ नहीं होती और बहुत कम समय में इसका प्रयोग किया जा सकता है। तो इसीलिए सामाजिक शोध में हम कंप्यूटर का प्रयोग करते हैं। और कंप्यूटर का महत्व क्या है? वर्ग, सामाजिक संकलित तथ्यों के सारणीयन, वर्गीकरण, विश्लेषण, रेखा चित्रीय पर प्रस्तुतिकरण और सांख्यिकी गणनाओं आदि के कारण हम कंप्यूटर का प्रयोग है वो सामाजिक शोध में करते हैं। सामाजिक शोध में कंप्यूटर के प्रयोग के कोई तीन कारण लिखे। कारण ये एक्यूरेसी, परिशुद्धता। इसका मतलब जब कंप्यूटर के द्वारा जोड़ घटा गुणा भाग की जाती है तो वो बहुत शुद्ध होती है, मतलब उसमें किसी तरह की त्रुटियाँ नहीं होती। और तीव्र गति का मतलब हाई स्पीड, जो भी गणना करनी है वो बहुत ही तेज़ गति से कंप्यूटर कर सकता है और एक साथ बहुत सारे फंक्शन कर सकता है। क्षमता कंप्यूटर की कैपेसिटी है, क्षमता है वो बहुत ज़्यादा है। इसका मतलब अपने अंदर ये बहुत सारी सूचनाओं को संकलित करके रख सकता है। तो इन्हीं कारणों से हम कंप्यूटर का प्रयोग सामाजिक शोध में करते हैं, परिशुद्धता, तीव्रता, क्षमता आदि के कारण। ये एस पी एस एस क्या है, फुल फॉर्म पूछी जा सकती है। तो इसको हम statistical package for the social science भी कहते हैं। एस का मतलब स्टेटिकल, पी का मतलब पैकेज, एस का मतलब सोशल और एस का मतलब साइंसेज। सामाजिक विज्ञानों हेतु सांख्यिकी पैकेज, हिंदी में इसको हम ये बोलेंगे। इसके पश्चात अगला एस पी एस एस क्या है? एस पी एस एस का अर्थ है सामाजिक शोधों हेतु सांख्यिकी पैकेज, मतलब ये तो इसका फुल मीनिंग हो गया। इसके द्वारा सामग्री के विश्लेषण हेतु सर्वप्रथम विभिन्न विधियों के माध्यम से सूचना एकत्रित की जाती है और चरों के क्रमानुसार कंप्यूटर, फिर उनको क्रमानुसार कंप्यूटर में फीड कर दिया जाता है। इसके पश्चात प्रत्येक चर के विकल्पों में सूचनादाताओं की संख्या एवं प्रतिशत दर्शाने के लिए अलग-अलग मार्जिन निकाले जाते हैं। यही एस पी एस एस है। एस पी एस एस की सीमाएँ क्या है? इसके लोग प्रकार्य बहुत कमज़ोर होते हैं। दूसरा, शोधकर्ता के नियंत्रण में भी कमी होती है, मतलब शोधकर्ता उनके ऊपर नियंत्रण स्थापित नहीं रख पाता, वो कार्य अपने आप होता है। तो ये फोर्थ यूनिट के शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन थे। यदि इसमें किसी तरह का कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।